हाय फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? आपका अपना चैनल Sahil education point में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात कर रहे हैं class 12 हिंदी, जिसका बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है और यह आपका टेस्ट होने वाला है कि आपने कितना तक अभी तैयारी कर चुके हैं। इसमें आपको 50 क्वेश्चन दिया जाएगा और 50 में आपका कितना सही होता है ये आपको चेक करना है। दोस्तों क्या कीजिए कि कॉपी में एक से लेकर के 50 नंबर तक नंबर डाल दीजिए और यहाँ पर जो है आपका क्वेश्चन मिलेगा और उसका ऑप्शन मिलेगा। आप क्या कीजिएगा कि जो भी आपको सही लगता है ऑप्शन, जैसे एक का ए, दो का बी, तीन का सी, जो भी आपको सही लगता है आप ऑप्शन को लिखते जाइएगा। वीडियो के अंत में आपको इसका आंसर देंगे और आप मिला लीजिएगा कि आपका कितना सही है। चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं क्वेश्चन को। दोस्तों क्वेश्चन को शुरू करने से पहले वीडियो का आप लाइक ज़रूर कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए जिससे कि सबसे पहले आप तक वीडियो पहुंच सके जो भी हम अपलोड करें। चलिए दोस्तों हम लोग शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, सत्संग में किनकी अभिरुचि थी? आपका ऑप्शन है तुलसीदास, सूरदास, कबीरदास, जयशंकर प्रसाद। दूसरा क्वेश्चन है, मलिक मुहम्मद जायसी की मृत्यु कब हुई? आपका ऑप्शन है लगभग 1548 ईस्वी, लगभग 1540 ईस्वी, लगभग 1549 ईस्वी, लगभग 1550 ईस्वी। तीसरा क्वेश्चन है, जायसी का जन्म स्थान है। आपका ऑप्शन है दिल्ली, इलाहाबाद, जायस, कब्र अमेठी, भागलपुर। चौथा क्वेश्चन, साहित्य लहरी के रचनाकार हैं। आपका ऑप्शन है सूरदास, नाभादास, तुलसीदास, कबीरदास। पांचवा क्वेश्चन है, काशी में कितने वर्ष रहकर तुलसीदास विद्या अध्ययन किए? आपका ऑप्शन है 10 वर्षों तक, 15 वर्षों तक, 18 वर्षों तक, 20 वर्षों तक। अगला क्वेश्चन है, संसार शब्द कौन संज्ञा है? आपका ऑप्शन है समूहवाचक, जातिवाचक, व्यक्तिवाचक, भाववाचक। सातवां क्वेश्चन, विवाह शब्द है। आपका ऑप्शन है स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, उभयलिंग, इनमें से कोई नहीं। आठवां क्वेश्चन है, वह कुल्हाड़ी से वृक्ष काटता है कारक है। आपका ऑप्शन है अपादान, संप्रदान, कर्ता, करण। नौवां क्वेश्चन है, रात शब्द का विलोम है। आपका ऑप्शन है दिन, संध्या, निशा, राका। दसवां क्वेश्चन है, शिवालय शब्द कौन समास है? आपका ऑप्शन है नियत समास, अव्ययीभाव समास, तत्पुरुष समास, कर्मधारय समास।
ग्यारह नंबर का क्वेश्चन है, इतने पास अपने शीर्षक संकलन किस कवि के द्वारा लिया गया है? आपका ऑप्शन है विनोद कुमार शुक्ल, ज्ञानेंद्र पति, अशोक वाजपेयी, शमशेर बहादुर सिंह। बारहवां क्वेश्चन है, हिंदी साहित्य में गजानन माधव मुक्तिबोध का उदय कैसे कवि के रूप में हुआ? आपका ऑप्शन है प्रयोगवादी, प्रगतिवादी, प्रबंधवादी, छायावादी। तेरहवां क्वेश्चन है, रघुवीर सहाय का जन्म कब हुआ था? आपका ऑप्शन है छः दिसंबर उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी, चार दिसंबर उन्नीस सौ अट्ठाईस ईस्वी, नौ दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी, आठ दिसंबर उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी। चौदहवां क्वेश्चन, कहीं नहीं वहीं कविता संग्रह किसके द्वारा रचित है? आपका ऑप्शन है भूषण, अशोक वाजपेयी, जयशंकर प्रसाद, रघुवीर सहाय। पंद्रहवां क्वेश्चन है, कौन लेखक कांगो के शिक्षा मंत्री, वित्त मंत्री एवं प्रधानमंत्री रह चुके हैं? आपका ऑप्शन है Guy de Maupassant, Anton Chekhov, Henri Lapage, इनमें से कोई नहीं। सोलहवां क्वेश्चन है, द का उच्चारण स्थान क्या है? आपका ऑप्शन है कंठ, दंत, मूर्धा, ओष्ठ। सत्रहवां क्वेश्चन है, निम्न में शुद्ध शब्द है प्रशंसा, परीक्षा, प्रणाम, प्रसाद। अठारहवां क्वेश्चन है, निराधार शब्द का संधि विच्छेद क्या है? आपका ऑप्शन है निरा जोड़ धार, नी जोड़ राधार, निह जोड़ आधार, निराधा जोड़ र। उन्नीस नंबर का क्वेश्चन, रक्षाबंधन कौन संज्ञा है? आपका ऑप्शन है व्यक्तिवाचक, समूहवाचक, जातिवाचक, द्रव्यवाचक। बीसवां क्वेश्चन है, गुस्सा शब्द है। आपका ऑप्शन है स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, उभयलिंग, इनमें से कोई नहीं। इक्कीस नंबर का क्वेश्चन, बातचीत शीर्षक निबंध के अनुसार जो कुछ मवाद या धुआं जमा रहता है वह भाप बनकर निकल पड़ता है कैसे? आपका ऑप्शन है बहस करके, झगड़ा करके, बातचीत के जरिए, हंसने से। बाईस नंबर का क्वेश्चन, बिना फेरे घोड़ा बिगड़ता है और बिना लड़े सिपाही, यह पंक्ति किस कहानी में है? आपका ऑप्शन है रोज, एक लेख और एक पत्र, वो सदा नीरा, उसने कहा था। तेईसवां क्वेश्चन है, दल विहीन लोकतंत्र किसके मूल उद्देश्यों में है? आपका ऑप्शन है साम्यवाद, मार्क्सवाद तथा लेनिनवाद, समाजवाद, अधिनायकवाद। चौबीस नंबर का क्वेश्चन, नारी और नर एक ही द्रव्य की ढली दो प्रतिमाएं हैं, यह पंक्ति किस शीर्षक पाठ की है? आपका ऑप्शन है वो सदा नीरा, सिपाही की माँ, अर्धनारीश्वर, प्रगीत और समाज। पच्चीस नंबर का क्वेश्चन, रोज शीर्षक कहानी में किसने किसने पूछा तुम कुछ पढ़ती लिखती नहीं? आपका ऑप्शन है लेखक, पति ने, भाई ने, चाचा ने। छब्बीस नंबर का क्वेश्चन, एक लेख और एक पत्र के लेखक कौन है?
आपका ऑप्शन है जयप्रकाश नारायण, अज्ञेय, भगत सिंह, दिनकर। सत्ताईस नंबर का क्वेश्चन, वसुंधरा भोगी मानव और धर्मांध मानव एक ही सिक्के के दो पहलू हैं, यह पंक्ति किसके द्वारा लिखी गई है? आपका ऑप्शन है उदय प्रकाश, जे कृष्णमूर्ति, मलयज, जगदीश चंद्र माथुर। अट्ठाईस नंबर का क्वेश्चन, गांधी जी की झोपड़ी को डॉट डॉट ने जला दिया। आपका ऑप्शन है ग्रामीणों ने, युवकों ने, यमन साहब के कर्मचारियों ने, छात्रों ने। उनतीस नंबर का क्वेश्चन, सरैयामन ताल का जल कैसा है? आपका ऑप्शन है चंचल, स्थिर, गहरा, गंदा। तीसवा क्वेश्चन, सिपाही की माँ एकांकी में बिशनी चारपाई के पास मोढ़े पर बैठी क्या करती दिखाई देती है? आपका ऑप्शन है सूत काटती, स्वेटर बुनती, चटाई बुनती, चावल चुनती। इकतीस नंबर का क्वेश्चन, सिपाही की माँ एकांकी की कथा वस्तु है। आपका ऑप्शन है निम्न मध्यम वर्ग की, उच्च वर्ग की, उच्च मध्यम वर्ग की, निम्न वर्ग की। बत्तीस नंबर का क्वेश्चन, शेर सिंह का शस्त्र समर्पण नामक आख्यानक काव्य किसके द्वारा लिखा गया है? आपका ऑप्शन है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जयशंकर प्रसाद, तुलसीदास, रामधारी सिंह दिनकर। तैंतीस नंबर का क्वेश्चन, कविता जो कुछ कह रही है उसे सिर्फ वही समझ सकता है जो इसके एकांकीपन में मानवता की आवाज़ सुन सकता है, किसका कथन है? आपका ऑप्शन है थियोडोर एडोनो का, मलयज का, रामधारी सिंह दिनकर का, उदय प्रकाश का। चौंतीस नंबर का क्वेश्चन, नामवर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? आपका ऑप्शन है जियनपुर में, आवाज आवाजापुर में, कमालपुर में, जमालपुर में। पैंतीस नंबर का क्वेश्चन, नाभादास जी किस धारा के संत थे? आपका ऑप्शन है शैव दर्शन के, बौद्ध दर्शन के, वैष्णव दर्शन के, जैन दर्शन के। छत्तीस नंबर का क्वेश्चन, नाभादास किसके शिष्य थे? आपका ऑप्शन है अग्रदास के, रामानंद के, वल्लभाचार्य के, विठलनाथ के। सैंतीस नंबर का क्वेश्चन, चिर विषाद विलीन मन की किस कविता की पंक्ति है? आपका ऑप्शन है पुत्र वियोग, गांव का घर, तुमुल कोलाहल कलह में हार जीत। अड़तीस नंबर का क्वेश्चन, सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म कब हुआ था? आपका ऑप्शन है अठारह अगस्त उन्नीस सौ दस, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ दो ईस्वी, बीस अगस्त उन्नीस सौ पंद्रह ईस्वी, सोलह अगस्त उन्नीस सौ चार ईस्वी। उनचालीस नंबर का क्वेश्चन, घास में दुबका आकाश किसकी रचना है? आपका ऑप्शन है अशोक वाजपेयी की, जयशंकर प्रसाद की, सुभद्रा कुमारी चौहान की, शमशेर बहादुर सिंह की। चालीस नंबर का क्वेश्चन, ज्ञानेंद्र पति बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा चयनित होकर किस पद पर पदस्थापित हुए? आपका ऑप्शन है प्रखंड विकास पदाधिकारी, कारा अधीक्षक, पुलिस उपाधीक्षक, अंचलाधिकारी।
इकतालीस नंबर का क्वेश्चन, अनुभव शब्द है। आपका ऑप्शन है स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, उभयलिंग, इनमें से कोई नहीं। बयालीस नंबर का क्वेश्चन, तीर्थ यात्रा शब्द कौन समास है? आपका ऑप्शन है द्विगु समास, बहुव्रीहि समास, तत्पुरुष समास, अव्ययीभाव समास। तैतालीस नंबर का क्वेश्चन, हास्यास्पद शब्द में प्रत्यय है। आपका ऑप्शन है द, अस्पद, यास्पद, आस्पद। चौवालीस नंबर का क्वेश्चन, हमारे विद्यालय के प्राचार्य आ रहे हैं पदबंध है। आपका ऑप्शन है विशेषण पदबंध, सर्वनाम पदबंध, संज्ञा पदबंध, क्रिया पदबंध। पैंतालीस नंबर का क्वेश्चन, समाज शब्द का विशेषण है। आपका ऑप्शन है सामाजिक, समाजी, समाजू, समाजक। छियालीस नंबर का क्वेश्चन, मनोविनोद शब्द कौन लिंग है? आपका ऑप्शन है पुल्लिंग, स्त्रीलिंग, उभयलिंग, इनमें से कोई नहीं। सैंतालीस नंबर का क्वेश्चन, मुझे भी छात्रवृत्ति मिलती थी सर्वनाम है। आपका ऑप्शन है पुरुषवाचक, निजवाचक, निश्चयवाचक, प्रश्नवाचक। अड़तालीस नंबर का क्वेश्चन, प्रेम शब्द का विशेषण है। आपका ऑप्शन है प्रेमी, प्रेममग्न, प्रेम रतन, प्रेम योगी। उनचास नंबर का क्वेश्चन, वह बिल उनचास नंबर का क्वेश्चन है, शुद्ध वाक्य है। आपका ऑप्शन है वह बिल्कुल भी बात करना नहीं चाहती थी, उसके स्त्री नहीं है, उसके बेटी नहीं है, यह बात कहने में किसी को संकोच नहीं होगा। पचास नंबर का क्वेश्चन है, बेईमान शब्द की प्रकृति है। आपका ऑप्शन है विदेशज, तत्सम, तद्भव, देशज। दोस्तों यह था आपका क्वेश्चन। अब आंसर मिला लीजिए कि आपका कितना सही है। आंसर मिलाइए, एक का बी, दो का ए, तीन का सी, चार का ए, पाँच का बी, छः का ए, सात का बी, आठ का डी, नौ का ए, दस का सी, ग्यारह का डी, बारह का ए, तेरह का सी, चौदह का बी, पंद्रह का सी, सोलह का बी, सत्रह का ए, अठारह का सी, उन्नीस का ए, बीस का बी सी, इक्कीस का सी, बाईस का डी, तेईस का ए, चौबीस का बी सी, तेईस का बी, चौबीस का बी, पच्चीस का ए, छब्बीस का सी सी, सत्ताईस का डी, अट्ठाईस का सी, उनतीस का सी, तीस का ए, इकतीस का ए, बत्तीस का डी, तैंतीस का ए, चौंतीस का ए, पैंतीस का डी, छत्तीस का ए, सैंतीस का सी, अड़तीस का डी, उनचालीस का ए, चालीस का बी, इकतालीस का बी, बयालीस का सी, तैंतालीस का डी, चौवालीस का सी।
पैंतालीस का ए, छियालीस का ए, सैंतालीस का बी, अड़तालीस का ए, उनचास का डी, पचास का ए। दोस्तों यह था आपका क्वेश्चन। आपका कितना सही है कमेंट के द्वारा आप ज़रूर बताइएगा। अब हम लोग अगले वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।